बिल्कुल बजार जैसा क्रिस्पी और सुपर टेस्टी घर में ही मैं आपको चिकन पॉपकॉण बनाना बताओंगी जिसे बनाना बहुत असान है कम समय में बनके तयार हो जाता है चिकन पॉपकॉन बनाने के लिए मैंने लिया है 200 ग्राम बोनलिस चिकन चिकन को अच्छे से धो लिया है और इसका सारा पानी ट्रिनर पर रखके हटा लिया है आप घर में भी बहुत ही असानी से बोन से फ्लेश को अलग कर सकते है तो मैं आपको चमच में लेके दिखाते हूं पॉपकॉन साइस मैंने काट लिया है अगर छोटे बड़े पेस हो तो कोई बात नहीं अब चिकन को हम मैरिनेट करेंगे तो उसके लिए डाले नमक, स्वादनुसार, मैं एक चोथाई चोटी चमच जाली एक चोटी चमच जिंजर कार्लिक पेस्ट, एक चोटी चमच काली मर्च पॉडर, एक चोटी चमच निबू करस, एक चोथाई चोटी चमच लाज मर्च पॉडर और आदा चोटी चमच सोया सॉस, सोया सॉस से बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है घर में हो तो जरूर डाले तो जो चाइनिस फूड में हम डालते हैं सोया सॉस ये वही है चमच से मिला ले कम से कम 15 मिनिट के लिए रेस्ट पे रखे आप आदे गंटे के लिए भी रख सकते हैं 15 मिनिट हो चुका है आप एक प्लेट लीजिए उसमें डाले 3 चमच मैदा और 2 चमच कॉन फ्लो आप इसके बदले अरोरोट पॉडर भी ले सकते हैं एक चुटकी फूड कलर बस रंगत के लिए आप नहीं भी डाल सकते हैं देखिए बस इतना सा 1 चुथाई चुटी चमच लाल मिर्च पॉडर और एक चुथाई छोटी चमच नमक नमक हमने पहले भी डाला था हलका ही डाले अब 2 चमच से हम इस तरीके से मिला लेंगे अब मैरिनेट करके जो चिकेन पीसेस रखे हैं इसे डाल दिजिए सारा का सारा और 2 चमच के हेल्प से हम इस तरीके से फ्लोर में मिक्स करेंगे ताकि इसका जितना मॉइस्चिर है वो सब सूख जाए और जो हमने मैरिनेशन किया है जितने मसाले डाले है जो भी फ्लेवर है वो अंदर ही रहे और फ्लोर से उपर से कोट हो जाए तो सबसे असान तरीका घर में होमेट चिकेन पॉपकॉन बनाने क तरीका बता रही हूँ क्योंकि अभी तो हमें बजार का बिलको भी नहीं खाना है अवाइडी करना है तो घर में फ्रेश चिकन के साथ आप इस तरीके से जब भी आपको नॉन विट स्टार्टर खाने का मन करें तो बनाए कोट करने के बाद अब हम स्टेनर पे इस तरीके स अंडे का हमें योग इस तरीके से खाली वाइड पार्ट गिराए आप किसी दुस्त हम आप अमलेट में डाल के इस्तेमाल कर लीजेगा यलू पार डालने से पकोड़ा सौफ्ट हो जाता है और बहुत तेजी से डाक कलर का होने लगता है तो एक अंडे का एग वाइड लिय दूद रूम टेंप्रेचर का होना चाहिए अच्छे से मिला ले तो एक चमस दूद डालने से पतला हो गया बहुत ही बढ़्या से चिकन की पीसे में कोट हो जाएगा हम सारे चिकन के पीस एग वाइड में डाल देंगे और इस तरीके से मिक्स करेंगे एग वाइड में मिलाने के बाद हम फिर से स्टेनर पे रखते हैं ताकि एक्स्ट्रा एग वाइड निकल जाए तो बिल्कुल भी बहुत बढ़तन गंदे नहीं होगे मैं पार पार एक ही बढ़तन का इस्तेमाल कर रही हूँ तो देखिए इतना एग वाइट निकल गया अगर नहीं निकालते तो अच्छा नहीं बनता पापकॉन इसे साइट रखिए अब हम ब्रेट क्रम से कोट करेंगे तो मेरी पस ब्रेट के किनारे पड़े हुए थे निकाल की ब्रेट क्रम्स बना सकते या फिर बहुत ही जादा क्रिस्पीनस के लिए कॉनफ्लेक्स यूस करे कॉनफ्लेक्स को मिक्सी में पीसलेजे और उसमें कोट करें अब हम एक एक chicken peace को इस तरीके से coat करते जाएंगे जितना chip के bread crumbs उतना लगाएं बाकि जाड़ ले और plate में रखते कितना सुन्दार डिख रहा है मैं आपको फिर से बताती हूँ एक chicken का piece ले और इस तरीके से coat कर ले अच्छे से bread crumbs चिपका दे तो कोई पीस अगर आपको तेड़ा मेरा दीखे तो हाथों से हरका सा इसतरी किसे दाप ले और प्लेट में रखते जाए ऐसे हम सारे चिकन के पीस कोट कर लेके सारे पॉपकॉन को हमने कोट कर लिया है और बेस्ट रिजर्ट के लिए 10 मिनिट के लिए फ्रीज में रख दीजे ताकि अच्छे से सेट हो जाए या फिर ऐसे भी फ्राई कर सकते हैं तलने के लिए यहाँ पर मैंने ओयल डाला है आप किसी भी तरीकी का तेल डाल सकते हैं लेकिन मस्टेड ओयल नहीं डालीएगा तेल गरम हो चुका है फ्लेम को लो टू मिडियम कर दीजिए ताकि चिकन अच्छे से कुखो और इस तरीके से डाल दीजिए एक ही बार मैंने सारे चिकन पेस को डाल दिया है आप देख सकते हैं बिल्कुल भी तेल में नहीं बिखर रहा है लेकिन अभी हमें चम्मच या स्पैचुला नहीं डालना है दो मिनट के ले इसी तरीके से फ्राई होने दे दो मिनट के बार चम्मच से हलके हातों से इस तरीके से उलट पलट ले तो आप देख सकते हैं कितना पढ़िया कलर आया है और कितना असान है बनाना तो जो हमने फर्स्ट मैरिनेशन किया था जिंजर, डालिक, लेमन से आप उस टाइम भी 10 मेट रेस्ट देखरके कॉन फ्लोर, मैटा और एक वाइट डाल सकते है लेकिन पर्फेक्ट पॉपकॉन इसी तरीके से बगता है, दो-दो मेट पे हम उलटते-पलटते रहेंगे ताकि चारुत रप से क्रिस्पी हो जाए और चिकन कूख हो जाए तो 6-7 मेट हो चुका है, उलटते-पलटते फ्राई कर लिया है, ओल से निकाल दीचे बहुत ही क्रिस्पी होमेट चिकन पॉपकॉन बनके तयार है पलेट में निकाल लिजे बहुत ही जादा क्रिस्पी बना है, तो सूपर क्रिस्पी और बहुत ही यम्मी चिकन पॉपकॉन बनके तयार है, मैं आपको काट के दिखाती हूँ तो बहुत ही अच्छे से चिकन कुक हुआ है और आप कोटिंग भी देख सकते हैं तो बिना रुके टमाटो केचप और मियोनिस के साथ एंजॉय करें विडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करके कमेंट कीजेगा मेरे साथ विडियो में जूड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद